हेलो नमस्कार दोस्तों, welcome to my youtube channel Vinod ki Pathshala. दोस्तों आज से मैं एक नया टॉपिक लेकर के आया हूँ, रीजनल रूरल बैंक। हम पहले इस टॉपिक के बारे में पूरा अध्ययन करेंगे, फिर इस, इस टॉपिक पे बेस्ड इससे पहले जितने भी क्वेश्चन आए हुए हैं या जो इम्पोर्टेंट क्वेश्चन हैं जो आरआरबी से रिलेटेड हैं, रीजनल रूरल बैंक से पर जो आधारित हैं, उन क्वेश्चंस को भी हम करेंगे। तो दोस्तों सबसे पहले मैं विधिवत समझाता हूं कि आरआरबी है क्या चीज़, ये कब बना हुआ था और दोस्तों इसके क्या-क्या काम हैं, कैसे इसका जो कैपिटल है वो डिस्ट्रीब्यूट होता है government of India, sponsor bank और स्टेट बैंक और स्टेट गवर्नमेंट के अंदर जो जो भी चीज़ें आती हैं। तो दोस्तों first and foremost I would like to introduce when RRB founded. जो रीजनल रूरल बैंक थी ये आज से 44 साल पहले 2 अक्टूबर 1975 को दोस्तों ये इस्टेब्लिश हुई थी। कब इस्टेब्लिश हुई थी? 2 अक्टूबर 1975 को, आज से ठीक 44 साल पहले दोस्तों। ये banking एंड financial सर्विसेज को देखती है दोस्तों और इसके संग में भी काम करती है रिटेल banking के लिए, कॉरपोरेट banking के लिए, इन्वेस्टमेंट banking के लिए, यूपीआई की भी सुविधा देती है, internet banking, mobile banking, finance and insurance sector में भी देखती है। तो हम ये कह सकते हैं कि जो regional rural bank are Indian scheduled commercial bank, government bank operated at regional level in different state of India. हर एक जैसे जो कॉमर्शियल बैंक है तो कॉमर्शियल बैंक ही रीजनल रूरल बैंक को स्पॉन्सर करते हैं उस स्टेट में, जैसे डिफरेंट टाइप के स्टेट्स हैं भारत के अंदर, तो हर एक स्टेट में एक रीजनल बैंक होती है, एक नहीं हर एक बैंक भी रख सकते हैं। कॉमर्शियल बैंक अपने रूरल रीजनल बैंक से क्रिएट कर सकते हैं। इसीलिए कहा जाता है जो आरआरबी है, RRB are Indian scheduled commercial bank operated at regional level in different state of India. अब दोस्तों मैं इसके बारे में आपको बताता हूँ इसकी शुरुआत कहाँ से हुई। भारत में आपातकालीन की घोषणा के उपरांत 1 जुलाई 1975 को स्वर्गीय उस समय की प्रधानमंत्री श्रीमती इंदिरा गांधी ने 20 सूत्री कार्यक्रम देश के समक्ष प्रस्तुत किए। दोस्तों कितने सूत्री कार्यक्रम? 20 सूत्री कार्यक्रम। इन कार्यक्रमों के अंतर्गत एक कार्यक्रम और आया, ग्रामीण क्षेत्रों में आसान शर्तों पर किसानों, श्रमिकों और अन्य गरीब वर्ग के लोगों को ऋण उपलब्ध कराया जाए। इस उद्देश्य की पूर्ति हेतु भारत सरकार ने पूरे देश में क्षेत्रीय ग्रामीण बैंक, रीजनल रूरल बैंक स्थापित करने का निर्णय लिया। इसके उपरांत 26 दिसंबर 1975 को राष्ट्रपति का एक अध्यादेश आया, जिसको हम लोगों ने कहा the regional rural bank ordinance 1975।
अध्यादेश के अनुसार प्रत्येक ग्रामीण बैंक की जो पूंजी थी वो एक करोड़ रुपए रखी गई, लेकिन उसके बाद इसको 25 लाख रुपए कर दिया गया दोस्तों। तो हर एक कॉमर्शियल बैंक की अपनी खुद की क्षेत्रीय ग्रामीण बैंक होती है जिसको रीजनल रूरल बैंक बोलते हैं। तो दोस्तों ये बनती कैसे है, ये तीन चीज़ें डेटाबेस इस पे आधारित रहता है। पहले मैं एक एक बात समझा रहा हूँ, उसके बाद मैं अपने पूरे वीडियो में, इस वीडियो में पूरे मैं आपको नोट्स भी प्रोवाइड करवाऊंगा, प्लस क्वेश्चन आंसर भी दूंगा। तो इसमें तीन चीज़ों में डिवाइड कर दिया गया, पहला केंद्र सरकार, दूसरा राज्य सरकार, तीसरा स्पॉन्सर बैंक, वो बैंक जो किसी आरआरबी को प्रोड्यूस कर रही होगी। तो केंद्र सरकार को जितनी भी पूंजी उस बैंक के लिए निर्धारित की गई है उसका 50% सेंट्रल गवर्नमेंट देगी, उसके बाद 15% स्टेट गवर्नमेंट देगी और 35% जो बैंक है, जो कॉमर्शियल बैंक है, जो उस आरआरबी को, रीजनल रूरल बैंक को स्पॉन्सर कर रही है, 35% वो देगी दोस्तों। इसके तहत जब ये आरआरबी हो जाएगी, जब ये बैंक बना हुआ था दोस्तों, तो इसकी जितनी भी जिम्मेदारी थी वो किसके पास में थी दोस्तों? Reserve Bank of India के पास थी। लेकिन मैं एक डेट बता रहा हूं आपको, 12 जुलाई। कितनी डेट बता रहा हूं? 12 जुलाई। इस 12 जुलाई को, 12 जुलाई को, 12 जुलाई 1982, 1982 को जितनी भी नियंत्रण, कंट्रोल की जितनी सीमाएं थी वो रिजर्व बैंक ने हस्तांतरित कर दिया किसको? NABARD को, National bank for Agriculture and Rural Development. और हाँ दोस्तों, मैंने इस पे Reserve Bank of India और NABARD पे पूरा वीडियो विद फुल कंसेप्ट के संग बनाया हुआ है। अगर आप देखना चाहते हैं तो आई बटन पे क्लिक करिए जो स्क्रीन के ऊपर आ रहा है, और आप RBI और NABARD का फुल कंसेप्ट सीखिए सिर्फ एक वीडियो में। आते हैं दोस्तों, जब ये बनाया गया क्षेत्रीय ग्रामीण बैंक, इसका उद्देश्य जो बेसिकली था हमारे पास में, इसका पहला उद्देश्य ये था कि क्षेत्रीय ग्रामीण बैंक में, क्षेत्रीय ग्रामीण बैंक का जो पहला उद्देश्य था वो दोस्तों कृषि, व्यापार, वाणिज्य, उद्योग तथा अन्य उत्पादकों के लिए फाइनेंस की सुविधा करना। इससे ग्रामीण अर्थव्यवस्था का दोस्तों विकास हो सके। छोटे-छोटे जो उद्यमी हैं, जो बिजनेस करना चाहते हैं, या शिल्पकार हैं, या जो कृषि श्रमिक हैं, या जो छोटे सीमांत लघु वर्ग के जो किसान हैं, उनको आसानी से पैसा मिल सके, साख मिल सके, ताकि वो साहूकारों के चंगुल से बचाया जा सके। जब दोस्तों पहली बार सर्वप्रथम 1975 में जब इसकी शुरुआत की गई थी, तो उस टाइम पे सिर्फ और सिर्फ 5 क्षेत्रीय ग्रामीण बैंक बनाए गए थे। आज की डेट में कितने हैं सारे जानेंगे एक एक विधिवत करके।
तो दोस्तों अब आते हैं हम लोग अपने टॉपिक पे। तो रूरल रीजनल बैंक जो है ना, ये comes under to the NABARD, NABARD के अंतर्गत आता है। These are commercial bank which help to bring the financial inclusion in primary level of nation. Financial inclusion लाने के लिए ये एक योजना है कॉमर्शियल बैंक की। Currently there are 43 RRBs in India. आज की डेट में जब ये बन रहा है दोस्तों, ये मई में वीडियो बन रहा है, मई में 22 मई तक हमारे देश में कितनी RRBs हैं? 43 RRBs in India हैं। मतलब आज की डेट में जो क्षेत्रीय ग्रामीण बैंक है वो कितनी है? 43 हैं। And each RRB is sponsored by government of India along with the state government and sponsor bank. मैंने इससे पहले भी बताया हुआ है कि कोई भी आरआरबी है उसको कौन स्पॉन्सर करता है? गवर्नमेंट ऑफ इंडिया, उसके साथ ही साथ में स्टेट गवर्नमेंट और sponsor bank. But why do we need them specially for the rural areas? हमको ज़रूरत ही क्यों है इनको रूरल एरियाज में लाने के लिए? तो दोस्तों हमारे देश की इकोनॉमी जो है ना, वो सबसे ज़्यादा बिल्डअप किस पे रहती है? ग्रामीण क्षेत्रों पे बिल्डअप रहती है। तो हमें अपनी देश की इकोनॉमी को इंक्रीज करने के लिए ऐसा करना पड़ रहा है। फिर आता है existence of regional rural bank came in India. Rural regional bank कैसे आया दोस्तों देश में, हम उस चीज़ के बारे में समझेंगे। Regional rural bank were set up under to the provision of 26 September 1975 ordinance. एक 26 सितंबर 1975 को एक अध्यादेश आया। फिर एक एक्ट बना दोस्तों जिसका नाम था आरआरबी एक्ट 1976, जिसके तहत RRBs की स्थापना हुई to allocate the banking and credit services for agriculture and rural sector. जितने भी कृषि और ग्रामीण क्षेत्र थे इनके तहत इसके लिए आरआरबी एक्ट 1976 में आया, जिसकी ही तर्ज पर क्षेत्रीय ग्रामीण बैंकों की स्थापना हुई। They were establish on the recommendation of Narasimhan working group. एक नरसिम्हन कमेटी बनाई गई थी दोस्तों, जिसके ही तहत हमारे पास में RRBs की स्थापना हुई थी। कोई भी चीज़ होती है जब कभी भी बनती है तो उससे पहले उसमें एक कमेटी बनाई जाती है, उस कमेटी के ही आधार पर उन चीज़ों को डेवलप किया जाता है, उस चीज़ को आगे बढ़ाया जाता है। ठीक है दोस्तों, तो RRBs क्या होती हैं? RRBs are Indian scheduled commercial bank operating at regional level in different state of India.
इट इज, या यूं कह लें, they have been created with a view of serving primarily for the rural areas of India with basic banking and financial services. That's why RRB has established in India. किसकी कमेटी पे? नरसिम्हन कमेटी पे ये बनाई गई थी। The time almost 70% of India's population were based on rural region. जिस टाइम पे ये बनाई गई थी दोस्तों, उस टाइम पे जो देश की 70% पॉपुलेशन थी, 70% population totally completely based on rural region. हमारे पास में उस समय पे जब 1975-76 में चल रहा था तो 70% हमारे देश की जो जनता थी वो ग्रामीण क्षेत्रों से बिलोंग करती थी। After the legislations of the regional rural bank act 1976, इसके बाद में जो पहली क्षेत्रीय ग्रामीण बैंक बनी वो बनी दोस्तों प्रथमा बैंक, ठीक है, जो कि मुरादाबाद यूपी में स्टैब्लिश हुई। इससे क्वेश्चन कई बार पूछा गया है कि जो पहली क्षेत्रीय ग्रामीण बैंक थी rural region, regional rural bank act के तहत, वो दोस्तों कौन सी थी? प्रथमा ग्रामीण बैंक थी, जो कहाँ पे स्टैब्लिश है? मुरादाबाद यूपी में। और इसकी जो स्पॉन्सर कॉमर्शियल बैंक थी वो कौन सी थी? सिंडिकेट बैंक थी। कौन सी थी? सिंडिकेट बैंक थी, with rupees five crore as initial capital. जब ये स्टैब्लिश की गई थी तो उस समय इसकी इनिशियल कैपिटल जो थी वो 5 करोड़ थी। There were 4 more RRBs that were establish after his on the same day. जिस दिन ये बनी उसी ही दिन 4 बैंकों का और इस्टेब्लिशमेंट किया गया। तो मैं ये कह सकता हूं कि 2 अक्टूबर 1975 को, 1975 को कितनी बैंकें RRBs बैंकें बनी? 5 बैंकें बनी दोस्तों। अब मैं आता हूं ऑनरशिप पे कि रूरल रीजनल बैंक में कितना कितना होता है दोस्तों। मैं बता भी चुका हूं इससे पहले। सेंट्रल गवर्नमेंट कितना देता है? 50%। स्टेट गवर्नमेंट का शेयर कितना होता है? 15% होता है। स्पॉन्सर बैंक का जो शेयर होता है वो कितना होता है दोस्तों? 35% होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं, क्या क्या दोस्तों ऑब्जेक्टिव हैं इसके। पहला objective to provide the banking services, banking services provide करना है किसको? रूरल और सेमी अर्बन एरियाज को। लॉकर की सुविधा देना, डेबिट और credit card facilities to the countryside people, देश के लोगों को डेबिट क्रेडिट कार्ड की फैसिलिटी देना। तीसरा जो काम है to enhance the employment opportunities, लोगों को रोजगार के लिए पैसा उपल-, उपलब्ध करवाना ताकि वो अपना रोजगार शुरू कर, कर सके। Promoting trade and commerce, commerce in rural areas, तो रूरल एरियाज में अपना खुद का बिजनेस, एम्प्लॉयमेंट अपॉर्चुनिटी।
अपॉर्चुनिटीज और व्यापार को प्रमोट करने के लिए RRBs बनाए गए to support the entrepreneurship in rural areas. और दोस्तों pension and MNREGA wages distribution, दो, दो, जो दोस्तों पेंशन आता है या मनरेगा के तहत जो आदमी काम करते हैं उनकी जो मेहनताना होता है या दैनिक मजदूरी कह लें, वो किस में आता है? Regional Rural Banks में ही आता है। अगर दोस्तों हम स्ट्रक्चर की बात करते हैं, इस पे क्वेश्चन नहीं पूछे गए, लेकिन जो स्ट्रक्चर होता है सबसे अगर मैं लोअर ऑर्डर से शुरू करूं इस अपर ऑर्डर तक, अपेक्स ऑर्डर तक मैं जाऊं, तो सबसे जो छोटा होता है वो ऑफिस अटेंडेंट, उसके बाद ऑफिस असिस्टेंट, फिर ऑफिसर, फिर management, senior manager, regional manager और the chief manager, assistant general manager जिसको हम लोग एजीएम बोलते हैं, जीएम जनरल मैनेजर, चेयरमैन जिसको CMD chairman and managing director and board of directors. This is the complete organisational structure of regional rural banks. आते हैं दोस्तों, हम देखते हैं इस टाइम पे इंडिया पे कितने रूरल Regional Banks हैं। तो अप्रैल 2020 तक हमारे देश में कितने रूरल Regional Banks हैं दोस्तों? 43 रूरल Regional Banks हैं। ठीक है, currently regional rural banks are going through a process of amalgamation and consolidation. अभी तक बहुत सी जो ग्रामीण बैंकें हैं अब इस टाइम पे ख़त्म भी करी जा रही हैं, क्योंकि कॉमर्शियल बैंकें भी अब ग्रामीण क्षेत्रों में फैल रही हैं या उनकी मर्जिंग चल रही है। अमेलगमेशन का मतलब ही होता है जो चीज़ें मिल करके बन रही हैं कई बैंकें, तो अमेलगमेशन भी हो रहा है। इसके तहत जो बैंकें इस टाइम पे आ गई हमारे पास बच के जो बची हुई हैं दोस्तों, वो कितनी बची हुई हैं? 43 बैंकें हैं इस टाइम पे हमारे देश में। जो Regional Rural Banks का अगर मैं रेगुलेशन की बात करता हूं तो दोस्तों जो RRBs हैं, regional rural banks are regulated by RBI. RBI के द्वारा दोस्तों रेगुलेट करी जाती हैं, लेकिन जो सुपरवाइज्ड होती हैं ना दोस्तों, वो NABARD के द्वारा करी जाती हैं। इस बात को आप दिमाग में स्टोर कर लीजिए। अगर क्वेश्चन ये पूछता है कि RRBs को कौन रेगुलेट करता है तो आप RBI टिक करेंगे। अगर बोलता है सुपरवाइज्ड कौन करता है तो आप दोस्तों क्या करेंगे? NABARD करेंगे, National bank for agriculture and rural development, NABARD. इस पे भी मैं वीडियो बना चुका हूँ, वीडियो देखना चाहते हैं तो दोस्तों प्ले लिस्ट में जाइए और आप इस वीडियो को देखिए, वरना आपकी स्क्रीन पे आई बटन आ रहा होगा जिस पे मैंने आपको सीधे RBI और NABARD full concept in one video का वीडियो लिंक मैंने दे दिया है, जाइए देखिए दोस्तों। All these states have RRB in India, but लेकिन दोस्तों इस टाइम पे सिक्किम और गोवा में हमारे पास में कोई भी RRBs नहीं है। आइए दोस्तों हम इस पे बेस्ड कुछ क्वेश्चन और आंसर्स देखते हैं।
रूरल रीजनल बैंक पे, जो आए भी हैं और आने वाले टाइम पे आ भी सकते हैं। How many regional rural banks are there, कितनी दोस्तों करंट टाइम में हमारे देश में कितनी रूरल रीजनल बैंक्स हैं? 43 रूरल रीजनल बैंक्स हैं। हाउ दे, कहता है, नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं, who is the parents organisation of these regional rural banks? तो कौन है दोस्तों? NABARD है। क्या है? Parent organisation of regional rural bank है। नेक्स्ट चीज पे आते हैं, is regional rural bank is a government bank? Yes definitely. RRBs are Indian scheduled commercial bank. Next question पे आते हैं, what is the ratio of sponsorship in RBI? तो दोस्तों आपको पता है जो सेंट्रल गवर्नमेंट देता है 50, स्टेट गवर्नमेंट 15%, स्पॉन्सर बैंक 35%, टोटल कितना बनता है? 100%। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं, कह रहा who is the parent organisation of these organisation? अभी मैंने बताया है कौन होता है दोस्तों, NABARD होता है parent organisation. NABARD is a parent organisation of all RRBs, regional rural banks. On whose recommendation RRBs were set up? किसकी रिकमेंडेशन पे आई थी? तो दोस्तों नरसिम्हन कमेटी के आधार पर आई थी। उम्मीद करते हैं दोस्तों ये वीडियो आपको अच्छा लगे लगा होगा। इस पे मैंने पूरा कंसेप्ट भी लिया है, हिंदी में भी चीज़ें आपको बताई गई हैं, उस पे बेस्ड हमने क्वेश्चन भी किए हैं। अगर दोस्तों वीडियो मेरी अच्छी लगी है तो वीडियो को लाइक करो, कमेंट करो, शेयर करो। और हाँ दोस्तों, अगर आपने मेरे चैनल को नहीं सब्सक्राइब किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब और चैनल, ताकि दोस्तों इन फ्यूचर में आपको जितनी भी इस vinod ki pathshala से वीडियो आने वाले हैं वो आपके मोबाइल पे नोटिफिकेशन आ सके। थैंक यू दोस्तों।